Hello everyone, Panjab university three year law department का एग्जाम हो चुका है। आप मुझे प्लीज बताएं सभी बच्चे कि एग्जाम कैसा था, टफ था, मीडियम था, मॉडरेट लेवल था, इजी लेवल था। अभी पता चला है कि 2500 स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया है, तो देखते हैं कितने बच्चे एग्जाम क्रैक करते हैं, कितनी कट ऑफ जाती है, वो हम बाद में देखेंगे। बट इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्वेश्चंस आपके क्या आए। सभी क्वेश्चंस मैं नहीं लेके आया, कुछ क्वेश्चंस ऊपर नीचे हो सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन पेपर नहीं मिलता तो ऑब्वियस है मुझे नहीं पता एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या आया था। तो प्लीज अगर आपको कुछ क्वेश्चंस लगते हैं कि ये क्वेश्चन नहीं था, इसकी जगह कुछ और क्वेश्चन था, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या आया था। फर्स्ट क्वेश्चन, मतलब ये क्वेश्चन मिक्स है, अ, सभी के सेट डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं, तो ये ऐसा नहीं है कि वो सेट वाइज है। तो अगर हम देखें जो हमें फर्स्ट क्वेश्चन पता चला कि वो फर्स्ट क्वेश्चन क्या था। हाँ जी, आयरन डोम आपका कहाँ पर है? इजराइल में है, ये फर्स्ट क्वेश्चन था। चंद्रयान थ्री का जो नाम पूछा गया था, अगर आप हमारी करंट अफेयर की वीडियो देखते हो तो उसमें हमने ये क्वेश्चन करवा रखा था। इसका आंसर क्या था? G S L V M K three. उसके बाद फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन, ये भी हमने करंट अफेयर में करवाया था। मैंने कहा भी था कि ग्रीन रेवोल्यूशन पक्का कर लेना, ये आपको आ सकता है पेपर में। इसका आंसर क्या है? एम एस स्वामीनाथन, इसका राइट आंसर ये है। जॉन फोसे जो हैं वो कहाँ से हैं? नॉर्वे से हैं। जो मगधा है, मगधा आपका कहाँ पर है? बिहार में है। ये शायद आप सभी को काफी बच्चों को पता हो, जो कुछ मगधा है, नालंदा है, वो बिहार में है, आप सभी को पता हो। माउंट ऑफ डेड जो कहा जाता है, किसको कहा जाता है? मोहनजोदारो को कहा जाता है। हमारे chief justice of India, fiftieth chief justice of India कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ हैं। ये भी क्वेश्चन बड़ा इजी था, अगर आप देखते हो क्वेश्चन बड़े इजी आए थे, पेपर इतना मुश्किल नहीं था। आपका नटारा स्टैच्यू आपका कहां पर है? भरत मंडपम में है। उसके बाद अमर ऑफ साइंटिस्ट कहा जाता है किसको? राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को बोला जाता है। बेसिकली ये जो अवार्ड है, ये गलत लिखा हुआ है इधर, जो ये अवार्ड है फॉर साइंटिस्ट, उसका क्या है? राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार अवार्ड है करके, तो ये आपका राइट आंसर है। चंदीपुर ऑन सी, ये बेसिकली चंडीपुर आपका कहाँ पर है? उड़ीसा में, इसका ये राइट आंसर है। India first round clock solar village आपका कहाँ पर है? मोधेरा में है। उसके बाद आपका पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस को बेसिकली हम क्या कहते हैं? प्लास्टर ऑफ पेरिस को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं हेमीहाइड्रेट कहते हैं। ये भी क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट था, ये आप सभी को शायद आता भी हो। उसके बाद इलेक्ट्रॉन किसने डिस्कवर किया? जे जे थॉमस ने डिस्कवर किया। ब्लड का पीएच वैल्यू क्या होता है? 7.4 होता है। Spirit of common law book किसने लिखी है? अब देखो अगर स्पिरिट ऑफ लॉ आया है, अभी काफी बच्चों को ये शंका है कि क्वेश्चन क्या आया, अगर स्पिरिट ऑफ लॉ आया है तो आंसर कुछ और होगा, spirit of common law, common law आया है तो आंसर कुछ और होगा। अगर स्पिरिट ऑफ लॉ आया है तो मोंटेस्क्यू होगा, स्पिरिट ऑफ कॉमन लॉ आया है तो रोस्को पाउंड होगा। तो ये प्लीज देख लेना। कॉर्जन फ्रॉड मिस रिप्रेजेंटेशन क्या होता है आपका? वॉइडेबल होता है। वॉइडेबल की डेफिनेशन पूछी गई थी, अब मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि उन्होंने डेफिनेशन में क्या लिखा था, बट वॉइडेबल का मतलब क्या होता है, आप एबल होते हो वॉइड करने के लिए। टोट की डेफिनेशन आपको आई थी तो जैसे फाइव ईयर में विनफील्ड की आई थी, इस बार इन्होंने टोट की डेफिनेशन सैलमंड वाली डाली है। अबेटमेंट क्या होता है? एड होता है, इंस्टिगेज होता है, एंगेज करना, वो सब आपका अबेटमेंट की डेफिनेशन में आ जाता है। तो एग्जैक्ट मुझे नहीं पता उन्होंने डेफिनेशन में एग्जैक्ट क्या पूछा था। जो कैन मॉडल यूज होता है करेक्टली कौन से सेंटेंस में होता है, तो उसमें कोई सेंटेंस होगा दे कांट वाला, तो उसमें होता है। जी सेवन जो आपका जापान में हुआ वो कौन सा नंबर का था? फोर्टी नाइन्थ का था। उसके बाद हेडक्वार्टर ऑफ यूएनओ कहाँ पर है? यूएन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। उसके बाद जो एफडी है आपका फ्रॉम वो आ, कौन है? स्मरण सिंह। इसका आंसर क्या है? स्मरण सिंह। जो अमेंडमेंट है उसका सोर्स कहाँ से लिया गया? साउथ अफ्रीका से लिया गया। अमेंडमेंट का जो सोर्स था वो कहाँ से लिया गया? साउथ अफ्रीका से लिया गया। तो यूएनओ लेटेस्ट एडिट कंट्री जो उन्होंने की थी कौन सी की थी? साउथ सूडान की थी। अगर आप देखते हो अमेंडमेंट का सोर्स जो लिया गया था वो साउथ अफ्रीका से लिया गया था, तो मैं आशा करता हूँ सभी का ठीक होगा। ठीक है, वो इजी था, वो सभी ने किया होता है, बच्चे जो पढ़ते हैं उन्होंने सभी ने किया होता है। साउथ अफ्रीका ठीक है आपका आंसर, ठीक है। उसके बाद एग्नेट क्या होता है? एक एग्नेट होता है, कॉग्नेट होता है। एग्नेट होता है ओनली थ्रू मेल्स, एग्नेट आप सभी का ठीक होगा। अनलॉफुल असेंबली में कितने लोग चाहिए होते हैं? पांच या पांच से ज्यादा चाहिए होते हैं। सेक्शन फोर्टी नाइन सेवन अडल्ट्री आपका एबॉलिश कर दिया गया। ये क्वेश्चन सारे इजी हैं, ट्वेंटी या ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन अभी तक इजी हैं। झटका आपकी जो है पाली लैंग्वेज है, ऐसा क्वेश्चन आया था। Wings of fire APJ Abdul Kalam की बुक है, ये भी बड़ा इजी था क्वेश्चन। थर्टी के थर्टी क्वेश्चन अगर आप देखते हो बड़े इजी थे। नॉन कार्निवोरस प्लांट आपका कौन सा है? मार्श मेलो प्लांट है, तो ये भी क्वेश्चन बड़ा इजी था, आता होगा, ठीक है। आ, उसके बाद under the weather slightly ill feeling, ये ऐसा कुछ आया होगा तो इसका एग्जैक्ट ये आपकी लाइन रहेगी, बाकी कुछ भी चेंजेस हो सकती हैं। पॉडिटस जो है आप एग्जैक्ट बच्चों को याद नहीं था कि क्वेश्चन क्या था, बट पॉडिटस जो है वो पॉजिटिव से डील करता है तो वो एनालिटिकल स्कूल में आता है, तो इसलिए इसका एनालिटिकल स्कूल आएगा। अगर क्वेश्चन कुछ और था तो इसका आंसर कुछ और हो सकता है। ह्यूमन राइट काउंसिल का ओल्ड नेम क्या था? United Nation Commission on Human Rights था, इसका ये राइट आंसर है। वॉलंटरी नॉट फिट इंजूरिया का मतलब क्या होता है? कंसेंट होता है, इजी था। जेनरस का एंटोनियम क्या था? सेल्फिश था, ये भी इजी था।
ठीक है। एटी नाइन्थ अमेंडमेंट जो आपकी पूछी गई थी, एक्ट पूछा गया था, एनओएनजी जो हमारा एक्ट है एस सी एस टी का, एटी नाइन्थ अमेंडमेंट जिन्होंने टिक किया है तो वो इसका राइट आंसर है। क्लीनेस्ट सिटी जो अभी ज्वाइंटली आपकी हुई है वो कौन सी? इंदौर एंड सूरत। एक पूछा गया था इबोला वायरस और लासा वायरस जो है वो क्या है, वो याद रखना प्राइमेट से डील करता है। किससे डील करता है? प्राइमेट से। कई बच्चे कहेंगे कि सर उसमें बैट आना चाहिए था, क्या आना चाहिए था? बैट। बट उन्होंने लासा भी पूछा हुआ था, इबोला भी पूछा हुआ था। इबोला में आपका आ, क्या कहते हैं, बैट्स भी आ जाते हैं, प्राइमेट्स भी आते हैं, बट लासा में आपका क्या आता है, सिर्फ प्राइमेट्स आता है, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या होएगा? प्राइमेट्स होएगा। ठीक है। जर्मिनेट का राइट आंसर क्या है? स्प्राउट्स। देखो अभी इसका चेक कर लेना, इंग्लिश का है ये, तो एग्जैक्ट ऑप्शन जो है जब आएंगी तभी हमें समझ आएगा। तो ये जस्ट अभी आ, के लिए है कि आपको ये क्वेश्चन आया था। अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन नहीं था तो प्लीज हमें बताएं, एग्जैक्ट मैं भी आपको नहीं बता सकता हूँ। नाइट्रोजन अमोनिया टू एनजी के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? नाइट्रिफिकेशन कहते हैं। न्यूक्लियस का प्लूरल क्या है? न्यूक्लियाई है। नोबल गैस का क्वेश्चन आया था, उसका पी ब्लॉक आंसर है, बट ऑप्शन में बच्चे कह रहे हैं कि सर कुछ और भी था जो वो भी ठीक होना चाहिए, तो जब हाँ पेपर आएगा तो तभी हम समझ पाएंगे कि क्या क्वेश्चन था एग्जैक्ट और क्या ऑप्शन थे। आरबीसी की लाइफ टाइम क्या होता है? 180 डेज होता है। ब्रेक द लेग आपका इडियम फ्रेजेस, उसका मतलब गुड लक होता है। Over the pitch someone's plan, मतलब इसका मतलब ये होता है। एब्सोल्युटली लायबिलिटी आई थी, एबिलिटी नहीं है ये, लायबिलिटी इधर कर लेना, ठीक है। एब्सोल्युटली लायबिलिटी जो है एमसी मेहता का आपका रहेगा आ, केस, ठीक है। केसेस आपके तीन इजी आए थे, दो मुश्किल आए थे। फिफ्टी नाइन्थ जो है आपकी वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का कुछ क्वेश्चन आया था, एग्जैक्ट याद नहीं है मुझे क्या आया था, वो एक्ट पूछा था या क्या पूछा था, तो उसका आंसर फिफ्टी नाइन्थ आएगा। बांग्लादेश अमेंडमेंट कौन सी अमेंडमेंट से हुआ था? हंड्रेड अमेंडमेंट में अमेंडमेंट से हुआ था। फिफ्टी नाइन का आपका ये पूछा गया था ईयर कौन सा था, सॉरी फिफ्टी नाइन अमेंडमेंट का ईयर क्या था? 1988 था। इधर ये गलत है, अमेंडमेंट कौन सा था? फिफ्टी नाइन का 1988 था। अडॉप्शन जो की जाती है हिंदू आपकी मेंटेनेंस एक्ट में, ठीक है, उसमें की जाती है, कौन कर सकता है? बोथ मेल और फीमेल दोनों कर सकते हैं, ठीक है। ये भी बड़ा इजी क्वेश्चन था, सभी ने किया होगा। मैरिड माइनर जो होती है उसका जो गार्डियन होता है वो कौन होता है? हस्बैंड होता है। कौन होता है? हस्बैंड होता है। यूटिलिटेरियन स्टडी, अब एग्जैक्ट ऑप्शन किसी को याद नहीं थे, बट इसका की ग्रेटेस्ट पीपल बेनिफिट ज्यादा मिले, आ, मतलब एक ही थ्योरी है यूटिलिटी में आ रही है, ठीक है, जो सबसे पहली है, तो ये सब थ्योरीज अगर ऑप्शन में थे, अब एग्जैक्ट किसी को याद नहीं है तो यूटिलिटेरियन थ्योरी आया था। अगर किसी को ऑप्शन याद है कि एग्जैक्ट ऑप्शन क्या थे वन टू थ्री, तो मुझे बताएं, उसका आंसर हम बता देंगे, ठीक है। मदर टंग जो आपकी पूछा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड कौन से आर्टिकल में दे रखा है, थ्री फिफ्टी ए में दे रखा है, ठीक है। सेवेंटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन हरियाणा में डिनाई की गई, ठीक है। हरियाणा स्टेट रिजर्वेशन एक्ट जो है उसके अंडर की गई, ठीक है। शाउटिंग से रिलेटेड इंग्लिश का क्वेश्चन आया था, उसमें एट आएगा, बच्चे कह रहे हैं मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, स्टेटमेंट्स किसी को याद नहीं है। एक ऐसे आया था येस्टरडे से इंग्लिश का क्वेश्चन आया था, उसमें सिंस आएगा। अगर आप ये पूरा सेंटेंस कर सकते हो तो प्लीज हमें बताएं, ठीक है। आ, उसके बाद आ, उसके बाद अगर आप देखते हो आ, स्वराज पार्टी जो की थी वो सी आर दास ने की, आ, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। इंडिया की एक्सरसाइज जो हुई है यूएस के साथ, यूएस के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइज हुई है वो आ, कौन सा है? वज्र प्रहार, आ, वो एक्सरसाइज का नाम है, ठीक है। क्या नाम है? वज्र प्रहार उसका नाम है। अगर आप देखते हो कि ये क्वेश्चन अभी तक, अभी तक इसमें से अगर मैं बोलूं 57, 58 में से 55 क्वेश्चंस बड़े इजी थे, बड़े इजी थे, बड़े नॉर्मल से क्वेश्चन थे, तो कोई मेरे ख्याल से मुश्किल नहीं होंगे, है ना। आ, आगे देखते हैं। स्वराज पार्टी अगर आपको आई थी तो मुझे एग्जैक्ट बता देना, स्वराज पार्टी आई थी या कौन सी आई थी। उसका फाउंडर जो है चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू भी हो सकते हैं, ठीक है, या सी आर दास, मतलब वही सी सी आर दास अगर हैं तो उसमें ऑप्शन में था। अगर बाई चांस मोतीलाल नेहरू भी था और ए एंड बी या बोथ था तो देख लेना, मुझे नहीं पता, तो दो इसके फाउंडर थे तो चेक कर लेना। फेयर कमेंट जो होता है आपका कहाँ की एक्सेप्शन होती है? डेफामेशन की होती है। बड़ा इजी क्वेश्चन, काफी इजी क्वेश्चन। यूएन में चैप्टर कितने थे? 19 आर्टिकल्स हैं, नाइनटीन आर्टिकल्स। तो यूएन में चैप्टर्स ये तो नहीं पूछा गया था मेरे ख्याल से। यूएन में चैप्टर्स मैं आपको एक बार एग्जैक्ट बता देता हूँ। यूएन में टो, चैप्टर्स टोटल मेरे ख्याल से ये पूछे गए थे। आ, अगर आप देखते हो और अगर चैप्टर्स पूछे गए थे तो 19 आंसर आएगा, 19 आर्टिकल्स नहीं, 19 चैप्टर्स। अगर आर्टिकल्स पूछे गए थे तो आंसर कुछ और हो जाएगा। तो एक बार प्लीज चेक कर लेना, मुझे बता देना कि क्या क्वेश्चन आया था। मेडिकल नेग्लिजेंस का केस पूछा गया, Jacob versus state of Punjab case का नाम था। स्टडी ऑफ लैंग्वेज को क्या कहते हैं? फिलियोलॉजी कहते हैं। उसके बाद first school made in Maharashtra, Savitri Bai Phule. अगर आप मेरी करंट अफेयर की वीडियो देखते हो उसमें हमने ये किया था कि फर्स्ट जो टीचर थे वो कौन थे, तो स्कूल भी इन्होंने ही बनाया था, ठीक है। Able to use both hands, उसको हम क्या कहते हैं? एम्बिडेक्स्टर्स कहते हैं। अगर आपको लगता है कि इसका कुछ और ऑप्शन था तो मुझे बता सकते हो। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला? धर्मेंद्र को मिला, ये भी हमने वीडियो में कर रखा है। मैरीटाइम बॉर्डर जो होता है वो किसके साथ होता है? इंडोनेशिया के साथ। यही क्वेश्चन था, आशा करता हूँ यही क्वेश्चन आया होगा। एशिया का आयुर्वेदा समिट आपका थाईलैंड में नहीं, ये कंफ्यूजन है कि ये क्वेश्चन आया था नहीं आया था। एशिया का आयुर्वेदा समिट गुजरात में है आपका। अगर क्वेश्चन कुछ और था तो एक बार चेक कर ले, ठीक है। आपका एसडीजी की समिट जो हुई है वो कहाँ हुई है? न्यू दिल्ली में हुई है। कहाँ पर हुई है? न्यू दिल्ली में हुई है।
आपका अस्थमा डे कब मनाया जाता है? सेवन्थ मई को मनाया जाता है। एसिड की डेफिनेशन पूछी गई थी तो उसमें आंसर ऑल टिक करना था, ठीक है। आ, उसमें सारे के सारे आंसर्स ठीक है आपके। गांधी पीस प्राइज आपका 1995 में शुरू हुआ। वीवी गिरी ने रिजाइन किया था, जो वाइस प्रेसिडेंट से उतरे, फिर वो प्रेसिडेंट बने। सियाचिन ग्लेशियर आपका कौन, एक वुमेन है, उनका नाम क्या है? गीतिका, ये भी हमारे उसमें आपको करंट अफेयर में देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट ट्राइबल स्मार्ट सिटी आपकी कौन सी है? Jammu and Kashmir, first tribal smart city, ठीक है। ओड वन आउट में बाला सुब्रमण्यम थे, ये बाकी तीन ऑप्शन थे वो एक ही फील्ड के थे, ये सिर्फ ओड वन आउट में थे। Hair is made of insulation, ये आपका क्वेश्चन आया होगा। 75 क्वेश्चन तो हमने बता दिए, 6 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के हैं, 81 क्वेश्चंस, बाकी 2-3 क्वेश्चंस आपके इंग्लिश के हैं जो हम नहीं बता पाए, बाकी 3-4 क्वेश्चंस आपके लीगल के हैं जो हमें नहीं अभी तक पता। तो 75 प्लस 6 आप 81 क्वेश्चन में लाके चलो, रीजनिंग आप सभी को पता है, अगर आंसर निकला है तो ठीक है, नहीं निकला तो ठीक नहीं है। तो 81 में से आप अपने नंबर लगा सकते हो, 81 में से आप देख सकते हो कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। तो आशा करता हूँ आप सभी को पेपर अच्छा लगा होगा। अगर मैं 75 में से बात, 81 में से बात करूँ, 81 में से जो पेपर इजी था 65 टू 70 मार्क्स का, बड़ा इजी, नॉर्मल इजी नॉर्मल था। 65 मार्क्स का अगर मैं बात करूँ, नो इजी था, कोई इतना मुश्किल नहीं था। 65 के बाद अगर मैं बात करूँ, मतलब कि 10 नंबर 15 नंबर का टफ लेवल का था, tough level in the sense कि जो क्वेश्चन शायद बच्चों को बिल्कुल भी ना आते हो, कुछ बच्चों को तो आते होंगे, ऐसा नहीं कि सभी को, कुछ बच्चों को आते होंगे, कुछ को नहीं आते होंगे, ठीक है। तो मैं अगर मानूं कि 70 मार्क्स का पेपर इजी था तो 70 में से आप सभी को मिनिमम 55 टू 60 सिक्योर करने चाहिए। अगर 55 टू 60 स्कोर हो जाता है तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्लियर हो सकता है। अभी मैं कट ऑफ नहीं बता रहा हूँ, इस वीडियो में सिर्फ यही था। आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you so much.